आज हम मुंबई की वेकिंसी इसके बाद है में बात करेंगे और एक ऐसी कंपनी जो के ग्लोबल लीडर है जो के ISO सेटिफाइड है और जो के बहुत बड़ा नाम है शिप्मेंट में और मरीन इंडस्ट्री पहले कंपनी के बारे में जान लिते हैं कंपनी का नाम है एसमैक्स खास तौर से यह सर्विस प्रोवाइडर है नैशिनली नहीं बलकि गलोबल लेवल पे कहीं सारी कंट्रीज में अपनी सर्विस प्रोवाइड करते हैं खास तौर से हम मरीन इंडस्ट्री की बात करें I.T. services क की बात करें या फिर manpower solution के बात करें ये है नमबर वन शाथ दोस्तों इसके अलावाँ यह बहुत सारे सेक्टर में भी अपनी सर्विस्सक्राइब करते हैं जैसे हम बात करें एजूकेशन एंड ट्रेनिंग की जैसे हम बात करें skill development की जैसे हम बात करें catering की और इनका इतना बड़ा नाम दोस्तों इसलिए भी है क्योंकि ये marine सेक्टर में और खास्तोर से shipping सेक्टर में ये दोनों onshore and offshore territories में marine industry में अपनी services provide करते हैं इसलिए ये बहुत बड़ा well known नाम है और अब इनके नए projects जी हाँ shipping and dockyard project के लिए ये hiring शुरू कर चुके हैं तो चलिए सीधे चलते हैं vacancies के बारे में जानने के लिए और देखते हैं के ASMAX आपके लिए Mumbai में कौन सी openings लेकर आ रहा है पहली vacancy है दोस्तों safety officer की इसके लिए आपके पास मैं diploma या degree होना चाहिए engineering के शेत्र में और एक साल का diploma in industrial safety from a government recognized institute position number two safety steward या फिर safety assistant दोस्तों इस position के लिए आपके पास योग्यता होनी चाहिए HSC यानि के higher secondary इसके साथ साथ आपके पास safety training का experience होना चाहिए कम से कम दो साल का दोस्तों यह जो vacancies के बारे मैं मैंने आपको बताया ASMAX की shipyard and dockyard project के लिए उसके लिए salary आपके होने वाली है negotiation यानि कि आपकी योग्यता आपके अनुभव पर और आपके interview पर depend करेगा कि आप कितना negotiate कर सकते हैं तो दोस्तों यह थी दो important vacancies अगर आपके पास नहीं योग्यता हैं यह experience आप भोल करते हैं तो देरीक इस बात की जल्दी से आपके screen पर पता आ रहा है details आ रही है, contact number आ रहा है, email address भी आ रहा होगा तो उन पर contact कीजिए, अपना updated CV भेज दीजिए क्योंकि shortlisting अभी चल रही है, इसके बाद जब आप shortlist हो जाएंगे दोस्तों तो आपका जो final interview होगा वो offline होगा जाने के Mumbai में आके होगा, Santa Cruz में होगा और साथी साथ ये सारी details हमने description में भी डाल दी है, तो आप महां से भी जाके check out कर सकते हैं और जल्दी से इस job opening के लिए अप्राय कर सकते हैं और आ सकते हैं Mumbai इस company के साथ जोड़ने के लिए आपको अच्छा लगा हो तो इसको शेयर कर दीजिए, चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए, और अगले वीडियो में मैं आपके लिए बहुत interesting और भी अच्छे अच्छे vacancies लेकर आता रहूगा, थैंक्यू सो मच पो वाचिए लिए, दनने यावागा